सो ऑनलाइन जो है वो मतलब पोर्टल्स पर जो वेबसाइट हैं वहां पर रिपोर्ट ऐसा किया जा रहा है कि एक लाग तीस हजार एक लाग पचीस हजार के आसपास का जो बेनिफिट है वो मिल रहा है लेकिन जब हम डिलर्शिप विजिट कर रहे हैं तो less than a lakh मुझे लगता जो है यह आपको मिलने वाला है ऐजारो का डिस्काउंट लाखों का डिस्काउंट गारियों पर भरभर के ओफर्स मिल रहे हैं आपको बहुत सारा denkt मिल्रा क पर मिल का रहा है आपके बहुत सारे ऐसे कमेंट्स आये जो मैंने पिछली वीडियो डाली उनके उपर भी लॉंग फॉर्मेट्स शॉर्ट फॉर्मेट्स सब पर यह कमेंट्स आये कि वह डीलर्शिप तो डिसकाउंट देगी नहीं रहा है तो हम इसी खोज में निकले हैं कि किस पर क्या कुछ डिसकाउंट्स मिल रहे हैं और आज की इस वीडियो में मैं बताने वाला हूं हर कार ब्रैंड के उपर मिलने वाले डिसकाउंट्स के उपर और यह सिर्प मैं जबानी नहीं बताने वाला बलकि हर शोरूम में विजिट करने वाला हूं विजिट करके आपके पता करने वाला हूं कि क्या डिसकाउंट और बेनिफिट्स आपको मिल रहे हैं तो चलो मेरे साथ वीडियो की शुरुवात करते हैं सबसे पहले चलते हैं टाटा के शोरूम तो भाई अभी हम टाटा के शोरूम में पता करने की टाटा हैरियर, टाटा सफारी और निक्सॉन इवी जो है तो लगबग 1,60,000 रुपए तक का कॉस्ट जो है यह हो जाता है कम हैरियर प्योर प्लस एस आटोमेटिक वाले वेरियंट में बिलकुल इसी तरीके से सफारी में भी अगर आप देखते हो ना तो सफारी में भी लगबग 1,80,000 रुपए का एक शोरूम प्राइसे जो हैं य अबर आल सारे ये एक शोरूम में डिसकाउंट मिलाने के बाद आपको शोरूम वाले जैसे 68,000 के आसपास का डिसकाउंट दे रहे हैं ओन टाटा सफारी और अगर टाटा हैरियर की बात करो तो टाटा हैरियर पर लगबग 66,000 रुपए तक का जो डिसकाउंट है वो मिल रह रहे हैं कि एक शोरूम जो प्राइसे उसमें कटोती हो गई है तो सारी प्राइसे वैसे ही रिड्यूस होती ही चली जाएंगी तो ये तो है टाटा सफारी की बात टाटा हैरियर की बात टाटा निक्सॉन की बात कि क्या प्राइसे जो है इसकी फाइनल ही पट रही है एक एक शोरेंस, रजिस्ट्रेशन, TCS और यह सारी चीज़ें एड़ेड हैं, इंक्लूडिंग बेसिक किट जो पच्पन सो रुपे तक की है, इसमें आफ्टर डिसकाउंट मतलब 66,000 रुपे का डिसकाउंट करते हैं, तो 21,90,000 रुपे की प्राइस आती है, 23,18,000 रुपे, 23,18,327 रुपे, अगे ना बात कर रहा हूँ, प्योर प्लस अट आटोमेटिक S वेरियंट की वाइड कलर में, इस पर भी जो शोरूम है, वो आपको लगबग 68,000 रुपेस तक का डिसकाउंट अपनी तरफ से ओफर कर रहे हैं, सो यह है जी, फुल मिलाकर डिसकाउंट, टाटा, सफारी, हैरियर, और नेक्साउंट जैसा मुने बताया है, चलिए आगे, अगले शोरूम में चलते हैं, सो अब किया में गया था मैं, पता करने कि क्या डिसकाउंट मिल रहा है, क्या ने मिल रहा है, अनलाइन जो बेनिफिट्स बताई जा रही है, वो लगबग 1,60,000 के आसपास बताई जा रही है, किया सेल्टॉस के उपर, और EV6 के उपर 10,00,000 का डिसकाउंट है, वो बताया जा रहा है, ये अलग शोरूम में वैरी भी कर सकता है, किसी शोरूम के पास स्टॉक अगर होगा, तो वो शोरूम आपको दे सकता है, डिसकाउंट, बाकि सोनेट पर भी डिसकाउंट देने से मना कर दिया गया, कार्निवल, सॉरी, कारेंस पर भी कोई डिसकाउंट नहीं मिला, नहीं का यह कहना है, अगर हम एक वेरियंट का एक्जाम्पल ले, सेल्टॉस, HTK+, IVT 1.5 पेट्रॉल, जिसमें कि सन्रूफ और आटोमेटिक वाला वेरियंट है, तो इसमें आप यह मान के चलो कि डिलर्शप का कहना है, यह 15,000 रुपए आपको इंशोरेंस का बस हमको पे करना होगा, इसके अलावा extended warranty, लगभग 23,000 रुपए फ्री हो जाती है, तो अगर मोटा मोटी आप कैलकुलेट करोगे, तो less than 1,00,000 जो है, यह आपको अमाउंट पड़ रही है, यह सेल्टॉस की मैं बात कर रहा हूँ, पेट्रॉल डीजल ऐसा कोई खासा अंतर नहीं है, मोटा मोटी सेम डिसकाउंट ही जो है, तो ऑनलाइन जो है, वो मतलब पोर्टल पर जो वेबसाइट हैं, वहाँ पर रिपोर्ट ऐसा किया जा रहा है कि 1,30,000, 1,25,000 के आजपास का जो बेनिफिट है, वो मिल रहा है, लेकिन जब हम डिलर्शिप विजिट कर रहे हैं, तो less than a lakh मुझे लगता है कि 70-75,000 के आजपास का यह टोटल डिसकाउंट है, चलिए अगले शोरूम में चलते हैं और देखते हैं कि वहाँ क्या कुछ ओफर्स मिल रहे हैं, डिसकाउंट बिल रहे हैं आपके लिए, तो जी, अभी मैं गया श्कोडा के अंदर पता करने की श्कोडा में किस तरीके के डिसकाउंट्स और बेनिफिट्स अवेलेबल हैं, तो सबसे जादा जो डिसकाउंट अवेलेबल है किसी जाड़ी पर वो है कोडियक, कोडियक पर लगबग तीन सवा तीन लाग के असपास, फ्लैट कैश डिसकाउंट जो है वो अवेलेबल है और कोडियक काफी महंगी है, विक्ती भी कम हैं, सेल्स कम हैं तो उस पर आपको काफी सारा डिसकाउंट जो है वो मिल रहा है, बाकी बात इनके और वेरियंट की अगर करें जैसे कुशाक की करें तो कुशाक में एक नया स्पोर्ट लाइन इन्होंने अड़ किया है, जो की वन लीटर पेट्रॉल इंजन के साथ आता है, डिड़ लीटर के साथ भी आता है, वन लीटर वाले में आपको मैनूल और आटमेटिक दोनों का अप्शन मिलता है, जो इसमें डिसकाउंट अवेलिबल है, वो अवेलिबल है आपके लिए 40,000 रुपे का कॉर्पोरेट डिसकाउंट, चालीस अजार रुपे का एक्शेंज बोनस और लगबग 20,000 रुपे तक का डिलर्शिप डिसकाउंट, तो मानके चलिए कि मोटा-मोटा एक लाख रुपे तक का जो बेनिफिट है, वो आप Škoda कुछाक में जो है वो ले सकते हैं, स्लाविया में भी मोटा-मोटी यही डिसकाउंट है, 40,000 रुपे तक का एक्शेंज बोनस, 40,000 रुपे तक का कॉर्परेट बोनस और लगबग 20,000 रुपे तक का डिलर्शिप डिसकाउंट, एड करते हैं टोटल तो एक लाख रुपे के आसपास जो हैं, यह टोटल बेनिफिट हो रहा हैं, थोड़ा बहुत अगर और नेगोशियेट कर लेंगे, तो 15,000 रुपे, 25,000 रुपे तक मैक्सिमम आप इसको खीच सकते हैं, तो यह मान के चलिए कि लगबख सवा लाख रुपे तक के डिसकाउंट नहीं, बल्कि बेनिफिट्स आपको मिल रहा हैं, श्कोडा की अगर आपको शाक लेते हैं या सलाविया अगर आप लेते हैं, कोडियक मैंने अल्रडी बताया, 3,3,5,000 के आसपास का डिसकाउंट है, तो यह है श्कोडा की जो डीलर्शिप लेवल पर मिलने वाली जो बेनिफिट्स है, उसकी बात, चलिए अगले शोरूम में चलते हैं और पता करते हैं कि वहां किस तरीके के डिसकाउंट्स और बेनिफिट्स आपके लिए अवेलेबर तो अभी मैं गया था जी नेक्सा के शोरूम में पता करने कि नेक्सा में किन-किन गाडियों पर क्या-क्या डिसकाउंट्स और रुपए consumer offer के तहप मिल रहा है यानि वह आपके लिए discount ही होगा और 10,000 रुपए का additional discount जो शायद dealership की तरफ से आपको मिल रहा है तो जो total discount आपको मिल रहा है या total benefit कह लिजे वह आपको मिल रहा है वो है लगभग 66,000 रुपीज का मैं बात कर रहा हूं Grand Vitara के strong hybrid variance इसके अलावा बड़ा surprising है जब मैंने जिमनी की बात की तो उन्होंने गोला कि जिमनी पर कोई offer जो है वो आपको अब नहीं मिलेगा कोई discount नहीं मिलेगा अब यह एक selected dealership पर हो सकता है और किसी dealership पर हो सकता है कि अलग कोई चीज हो बाकी बलीनो इगनिस जो यह वाली गाडियां है इन पर 10-10,000 रुपय का discount है इसके अलावा कोई discount ही है in fact I was surprised कि Siaz पर भी जो dealership है वो कोई discount नहीं दे रहा है तो यह एक reality चेक है जी मोटा मोटा इसमें आपको जैसा मैंने बताया है 66,000 रुपीस का overall जो है वो आपको discount और benefit मिल रहा है एक बार मैं आपको bifurcation भी बता देता हूँ Grand Vitara का Intel Electric Hybrid Alpha प्लस ECVT यानि कि इसमें आपको Paneromic Sunroof में मिलेगा Automatic में मिलेगा 19,93,000 रुपय इसकी एक showroom जो है वो बैठती है Insurance लगभग 54,000 रुपय बैठती है जिसमें कि 6,000 रुपय का discount है Registration अगर आप UP में कराते हैं और अब I'm sure कि शायद करनाटका में भी यह चीज़ शुरू हो चुकी है Registration आपको नहीं देना पड़ेगा Strong Hybrid अगर लेना चारा है तो यह मान कि चलो कि मोटा मोटी वो discount ही हो गया सिर्फ 5,000 रुपय की nominal सी amount pay करने पड़ती है Registration के नाम पर इसके अलावा accessories है कुछ 25,000 रुपय तक की लगबग 2,000 रुपय के और charges है अगर आप finance कराते हैं तो 15,000 रुपय का HP का charge है बाकी 800 रुपय आपके लिए fast tag है और कुछ और चीज़े हैं total इसकी price आती है अगर आप UP registration देख रहे हैं तो यह आता है 2,80,669 रुपय उसमें अगर हम यह 66,000 रुपय के आसपास जो है अगर इसको minus करते हैं तो final pricing आती है 2,15,669 रुपय तो यह है Grand Vitara के hybrid variance के reality तो अभी हम गये जी Nissan के showroom में और निसान मैगनाइट पर जो हैं काफी सारे offers जो हैं वो हमें मिल रहे हैं so मोटा मीटी कुछ इस तरीके का जो है आपको bifurcation देखने को मिल रहा है अगर इनके Geza Edition की बात करें तो Geza Edition जो है वो cost करता है लगभग 11,21,670 रुपय एक्स चो रुप इसमें अगर discounts की बात करें तो लगभग 15,000 रुपय का cash discount मिल रहा है exchange bonus 60,000 रुपय तक का मिल रहा है 10,000 रुपय का एक additional जो discount है वो भी मिल रहा है logistic 65, 100 रुपय के आसपास और insurance लगभग 12,000 रुपय के आसपास वो लगभग 10,000,000 रुपय के आसपास की pricing आने वाली है यह जो discount है यह आपको Geza के साथ साथ जो इनका Turbo CVT है XV Premium इन सारे variants पर है lower variants की तरफ अगर आप जाते हैं तो जो cash discount है वो कम हो जाता है approximately 10,000 रुपय के आसपास बाकी exchange और यह सारी चीज़ें जो हैं यह मोटा मोटी सेम रहती हैं तो आप यह मान के चलिए कि lower variants को भी अगर आप Nissan Magnite के lower variants को भी opt कर रहे हैं तो 70-80,000 रुपय तक का आपको discount और benefits देखने को मिल सकता है तो यह है एक reality check of Nissan Magnite जो online हमें discounts और benefits देखने को मिल रहा है versus जो dealership पर हमें देखने को मिल रहा है गाडियां और भी हैं पीछे खड़ी हैं Toyota तोयोटा पर क्या कुछ मिल रहा है in the sense की Krista पर क्या मिल रहा है High Cross पर क्या मिल रहा है Fortuner पर क्या मिल रहा है Hilux पर क्या मिल रहा है इसके अलावा MG की भी गाडियां है Jeep भी है इन सारे brands पर भी बहुत सारे discounts और benefits आपके लिए available हैं लेकिन इसको मैं cover करने वाला हूँ वीडियो के part 2 में जो कि बहुत ही जल्द आएगा बाकी अभी तक ये वीडियो आपको कितना helpful लगा अगर आपका कहीं कोई सवाल है discounts और benefits से related तो वो नीचे आप comment section में छोड़ दीजेगा बाकी मैंने कोशिश की कि एक honest सा comparison में कर सकूँ जो online हमें offers दिख रहे हैं अलग अलग जगहों पर versus जो reality हमें देखने को मिल रही है dealership level पर एक चीज मैं जरूर और mention करूँगा देखें ये जो discounts और benefits है न ये city to city vary कर सकते हैं मैं अपनी हर वीडियो में कहता हूँ तो हो सकता है कि दिल्ली में ये discount मिले मुंबई में discount ना मिले या मुंबई में discount मिले दिल्ली में ना मिले या noida में मिले तो city to city ये सारी चीज़े vary कर सकती है discount और benefit का जो amount है ये भी बहुत हद तक जो है vary कर सकता है आपके लिए इस चीज को जरूर दिमाग में रखेगा बट हाँ एक मोटा मोटी मैंने आपको idea देनी की कोशिश करी एक reality चेक करने की कोशिश की कि क्या कुछ offers available है वीडियो अगर पसंद आया हो तो एक like जरूर हमें दे दीजेगा and channel को subscribe जरूर कर लीजेगा and hit the bell icon ताकि कोई भी ऐसा information कोई भी ऐसा वीडियो कोई भी ऐसा content आप miss ना कर पाएं वीडियो का part 2 बहुत जल्दी दा रहा हूं आपके लिए अभी के लिए I'm signing off drive safe